Hey guys, good evening and welcome to Devbhoomi Career Point. आशा करता हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, काफ़ी अच्छी आपकी स्टडी चल रही होगी। तो दोस्तों एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Devbhoomi Career Point पे। आज देखेंगे सामान्य अध्ययन टेस्ट सीरीज भाग 142। लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों 31 दिसंबर के ग्रेजुएट लेवल एग्जाम के लिए आप सभी लोग तैयार होंगे ऐसी मैं आशा करता हूं, और फुल कॉन्फिडेंस के साथ जाइए, बिकॉज दोस्तों आपने इतने लंबे समय से मेहनत की है, आपने सिलेबस को खत्म किया है, पुराने पेपर लगाए हैं, मॉक टेस्ट लगाए हैं, फुल लेंथ प्रैक्टिस सेट लगाए हैं आपने, तो यकीन मानिए आप बेहतर तरीके से एग्जाम को देंगे तो एग्जाम क्रैक जरूर होगा। और एक पेपर क्रैक करने के बाद उत्तराखंड में आपका अधिकारी बनने का सपना नए साल में पूरा हो जाएगा। तो बताइए कितनी अच्छी शुरुआत होने वाली है 2024 की, कि बहुत से लोगों के हाथ में ऑफिसर रैंक की एक जॉब होगी और इससे बेहतर मौका मैं बोल नहीं सकता कि कोई होगा आपके पास। तो अच्छे से एग्जाम देना है, कॉन्फिडेंस से एग्जाम देना दोस्तों। बाकी पेपर स्तर की मैं बात करूँ तो लगभग वही पैटर्न और वही स्तर को आयोग यहाँ पे रिपीट करेगा जो लास्ट टाइम जुलाई 2023 में पेपर हुआ था स्नातक स्तरीय परीक्षा का। तो उसी के हिसाब से खुद को प्रिपेयर करके आपने एग्जाम हॉल में जाना है। बाकी कल एक वीडियो आपको दे दूंगा मैं, कैसे आपने क्या करना है और कैसे क्वेश्चन, मतलब कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, क्या चीजें रहेंगी, पेपर कैसा होगा। एक बोल सकते हैं कि आपको ऑल द बेस्ट का वीडियो मैं आपको दूंगा कल, तो उसको आप जरूर देख लेना, ठीक है। बाकी चलिए आज का सेशन शुरू करते हैं। आज देखेंगे सामान्य अध्ययन टेस्ट सीरीज भाग 142। अन्य टेस्ट सीरीज भी लगातार चैनल पे आ रहे हैं। देखिए ये पेपर आपका जैसे ही होगा उसके बाद आपका इंटरमीडिएट का पेपर होने वाला है, जिसका सिलेबस भी और पैटर्न भी सेम है। उसमें भी 20 नंबर की हिंदी है, 40 का जीएस Reasoning है और 40 की उत्तराखंड Gk है। तो ये टेस्ट सीरीज कंटिन्यू रहेगी भाई, ठीक है। बाकी 31 दिसंबर वाले पेपर के लिए जिसने 10 फुल लेंथ प्रैक्टिस सेट अभी तक भी नहीं लगाए हैं, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है इस टेस्ट सीरीज का। ये टेस्ट सीरीज ना केवल 31 दिसंबर वाले एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है, बल्कि जिनका इंटरमीडिएट परीक्षा वाला एग्जाम है वो भी इसको एनरोल कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आप सेशन को शुरू करेंगे। आज देखेंगे सामान्य अध्ययन टेस्ट 142। तो पहला क्वेश्चन देख लेते हैं आपके सामने स्क्रीन पे। थोड़ा आप लोग सेशन को शेयर कीजिएगा और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना ना भूलें। और बहुत से लोगों ने देखिए बेल आइकन तो दबाया बट नोटिफिकेशन ऑल क्लिक नहीं किया है, तो सभी लोग जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब किया बेल आइकन पुश कीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन ऑल भी दबाइए। और नए लोग जो चैनल पे भाई आप लोग भी सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को प्लीज। तो चलिए सेशन को शुरू करेंगे। पहला क्वेश्चन है, निम्न में से असंगत युग्म का चयन करें। तो बताना है इनमें से कौन सा युग्म जो है वो गलत है, ठीक है। तो पहले क्वेश्चन का देखिए राइट आंसर होगा। तो फर्स्ट हम देख लेते हैं इसमें राज्य के नीति निदेशक तत्व, ठीक है। राज्य के नीति निदेशक तत्व यानी कि डीपीएसपी जो है हमने कहां से लिए है, आयरलैंड से लिए हैं, ये तो बिल्कुल सही है। एकल नागरिकता का प्रावधान ग्रेट ब्रिटेन से, ये भी बिल्कुल सही है। जो हमारी एकल, भारत में एकल नागरिकता का प्रावधान है, ठीक है, सिंगल सिटीजनशिप बोल सकते हैं।
अगला देखिए, संसदीय शासन प्रणाली ऑस्ट्रेलिया से, ये हमारा दोस्तों यहाँ पे क्या हो जाएगा, असंगत यानी कि गलत हो जाएगा, ठीक है। संसदीय शासन प्रणाली हमने कहाँ से ली है, ये भी हमने ली है ब्रिटेन से, ठीक है, ये भी हमने ब्रिटेन से ली है। और ऑप्शन डी जो है राष्ट्रपति पर महाअभियोग प्रक्रिया, ये हमने संयुक्त राज्य अमेरिका के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है, तो ये सही है। तो ए, बी और डी इसमें सही है, ऑप्शन सी गलत है, तो ब्रिटेन इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे, सही कूट चुनिए। देखिए आपको एक तरफ दिए गए हैं कूट और दूसरी तरफ उनको मैच करना है आपने और फिर सही आंसर बताना है, ठीक है। तो देखिए समता का अधिकार जो है आपका आर्टिकल 14 टू 18 है, ठीक है। समता का अधिकार जो है हमारा आर्टिकल 14 से 18 है, ये तो सही हो जाएगा। स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 21 से 24, ये आपका गलत हो जाएगा। शोषण के विरुद्ध अधिकार 29 से 30, ये भी हमारा गलत है। और धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार ये हमारा अनुच्छेद 25 से 28, ये सही हो जाएगा। तो यानी कि इसमें देखा जाए तो केवल कूट 1 और 4 ही सही है, ठीक है। तो 1 और 4 इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है। 1 और 4 जो है सही है इसमें। आगे बढ़ेंगे, फिर से आपको देखिए सही कूट चुनना है। एक तरफ आपके राज्य दिए गए हैं, दूसरी तरफ उनसे संबंधित क्लासिकल डांस या अन्य लोक नृत्य दिए गए हैं, तो आपने बताना है इनमें से कौन सा यहाँ पर सही है, ठीक है। तो राइट आंसर होगा देखिए इसका, हाँ केरल का जो है भाई, केरल का जो होता है मोहिनीअट्टम होता है, ठीक है, केरल वाला बिल्कुल सही सुमेलित है। तमिलनाडु का जो है भाई हमारा कथक जो दिया गया है गलत है, ठीक है। तमिलनाडु का होता है हमारा, तमिलनाडु का जो है भरतनाट्यम है, ठीक है, तो ये हमारा गलत हो जाएगा, दूसरा तो गलत है इसमें। आंध्र प्रदेश का देखिए हमारा कुचिपुड़ी सही है, एंड गुजरात का तमाशा ये गलत हो जाएगा। तमाशा जो है ये महाराष्ट्र का लोक नृत्य है, ठीक है, महाराष्ट्र। तो यानी कि इसमें 1 और 3 जो है सही सुमेलित है, ठीक है, ऑप्शन भी हो जाएगा, बाकी दो गलत है। कथक जो है उत्तर भारत का हमारा डांस है, क्लासिकल डांस। अगला देखिए, बौद्धिक संपदा अधिकारों के व्यापार संबंधी पहलुओं पर समझौता ट्रिप्स के तहत कितने बौद्धिक संपदा अधिकार आते हैं, ठीक है। तो अच्छा क्वेश्चन है भाई, देखिए भारत में भी आपको पता होना चाहिए कि इसके अंतर्गत कितने अधिकारों को रखा गया है। तो इसके अंतर्गत टोटल जो अधिकार हैं 7 अधिकार है इसमें, ठीक है। तो ऑप्शन है इसका राइट आंसर है। इसमें टोटल कितने अधिकार दिए गए हैं, 7 अधिकार। जैसे पेटेंट वगैरह होता है, जीआई वगैरह होता है, ठीक है, आजकल की जो भी नई टेक्नोलॉजी है तो उसको उससे संबंधित होता है। तो बौद्धिक संपदा अधिकार जो हमारा देखिए विश्व बौद्धिक संपदा अधिकार भी है ना हमारा वीपो, इसको भी रैंक आती है प्रतिवर्ष। तो ये थोड़ा रैंकिंग वैंकिंग पढ़ के भी आपको जाना है एग्जाम से पहले, ठीक है, ध्यान रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट है ये। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ।
निम्न में सही सुमेलित कौन सा है? एक तरफ हमारा राजा या निर्माणकर्ता दिया है, दूसरी तरफ मंदिर दिया है, तो इनमें से एक ही युग्म है जो सही है, बाकी गलत है। राजेंद्र चोल खजुराहो मंदिर मध्य प्रदेश, जो कि बिल्कुल गलत है भाई, ठीक है। तो जो हमारे खजुराहो के मंदिर है भाई, ये तो मध्य प्रदेश में, लेकिन चोल वंश ने नहीं बनाया इसको। अंकोर वाट के मंदिर कंबोडिया, ये हमारा कृष्णदेव राय, ये भी गलत हो जाएगा। राजराज प्रथम बृहदेश्वर मंदिर तंजौर या तंजावुर, ये सही हो जाएगा, ठीक है। और पुष्यमित्र शुंग विरूपाक्ष मंदिर ओडिशा, ये तो बिल्कुल ही गलत है। विरूपाक्ष मंदिर वैसे भी आपका कहाँ पे है? कर्नाटक में है, ठीक है। तो ऑप्शन सी सही है इसमें। बृहदेश्वर मंदिर तंजौर का निर्माण राजराज प्रथम ने करवाया था। आगे बढ़ेंगे, भारतीय संसद के संबंध में कौन सा एक कथन सही है? देखिए एग्जाम देने जा रहे हैं क्योंकि वहां पे स्टेटमेंट वाले और ऐसे ही क्वेश्चन आने वाले हैं आपके, यही पैटर्न होने वाला है। टेस्ट सीरीज के ये क्वेश्चन है, कुछ डेमो के लिए मैं आपको दे रहा हूँ पिछले कुछ टेस्टों से। तो यहाँ पर देखिए भारतीय संसद के संबंध में कौन सा एक सही है, सही है या नहीं है, इसमें कई बार बच्चे ध्यान से नहीं पढ़ते, गलत गलत हो जाता है, ठीक है। तो इसका ध्यान रखना है आपने, सही है और नहीं है को अच्छे से पढ़ना है। तो मंत्रिमंडल की सदस्यता निम्न सदन तक ही सीमित होती है, ठीक है, तो ये तो गलत है भाई, ठीक है, पहला तो गलत हो जाएगा। संसदीय प्रणाली का प्रावधान संविधानेतर है, ये भी गलत हो जाएगा, संविधान के अंदर ही होता है, संविधानेतर नहीं होता है। मंत्रिमंडल को लोकप्रिय सदन में बहुमत का विश्वास प्राप्त करना आवश्यक नहीं है, ये भी गलत है, बिल्कुल है। मंत्रिमंडल को भैया हमेशा बहुमत का विश्वास प्राप्त करना आवश्यक है, नहीं तो सरकार गिर जाती है। संसद का प्रमुख कार्य है मंत्रिमंडल का प्रावधान करना, तो ये जो ऑप्शन है भाई ऑप्शन डी, ये सही है इसमें, ठीक है। जो हमारी पार्लियामेंट है इसका काम ही होता है मंत्रिमंडल का प्रावधान करना, यानी कि ऑप्शन डी सही है इसमें। आगे बढ़ेंगे, निम्न में से सही कूट चुनिए, फिर से आपको सही चुनना है, इसमें से एक कथन सही है वो बताना है, ठीक है। तो पहला है देखिए केंद्रीय मंत्रिमंडल लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है, तो बिल्कुल पहला ही जो कथन है वो सही है। जो हमारी केंद्रीय मंत्रिमंडल होती है ये लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है, तो बाकी ऑप्शन देखने की आवश्यकता ही नहीं है। कई बार देखिए दोस्तों मैच करने वाले क्वेश्चनों में आपका एक विकल्प से ही मैच हो जाता है, ठीक है, एक ही को आप मैच करेंगे तो ऑप्शन उसी हिसाब से दिए होते हैं, तो उनको चेक कीजिएगा। हमेशा ऐसा नहीं होता कि आपको सभी चीजें पढ़नी है, ध्यान से पूरे स्टेटमेंट को देखना है, पहला ही आपको आंसर दिला देता है कई बार, तो इस चीज का भी ध्यान रखें, टाइम मैनेजमेंट होता है। भारत सरकार की हर घर नल जल परियोजना के लिए क्रियान्वित नोडल मंत्रालय कौन सा है? तो देखिए भारत सरकार ने जो हमारा जल जीवन मिशन है उसके तहत हर घर जल नल परियोजना शुरू की है और इसको संचालित करने वाली जो हमारी मिनिस्ट्री है वो है आपकी जल संसाधन मंत्रालय, ठीक है, ऑप्शन सी सही हो जाएगा इसमें, जल संसाधन मंत्रालय। आगे बढ़ेंगे, एशियाई विकास बैंक एडीबी से संबंधित एक असत्य कथन कौन सा है? देखिए असत्य यानी कि गलत पूछ रहा है इसमें, तो जो हमारा एशियाई विकास बैंक है, एशियन डेवलपमेंट बैंक, उससे संबंधित कौन सा स्टेटमेंट इनमें से गलत है?
तो एशियाई बैंक की स्थापना 19 दिसंबर 1966 को हुई थी, बिल्कुल सही है दोस्तों। एशियन डेवलपमेंट बैंक का उद्देश्य एशिया और प्रशांत क्षेत्र में गरीबी खत्म करना है, ये भी बिल्कुल सही है। एशियाई विकास बैंक एक बहुपक्षीय वित्तीय संस्था है, ये भी बिल्कुल सही है। यानी कि इनमें से कोई भी कथन गलत नहीं है, तीनों कथन सही हो गए हमारे, ठीक है। तो इनमें से कोई नहीं हो जाएगा क्योंकि कोई भी कथन गलत नहीं है। बाकी एडीबी की मैं बात करूं तो एशियन डेवलपमेंट बैंक जो है भाई, इसका मुख्यालय है मनीला, फिलीपींस में, ठीक है, ध्यान रखेंगे। युगांतर आश्रम का मुख्यालय कहाँ स्थित था? देखिए गदर वाला जो गदर आंदोलन था उससे रिलेटेड ये हमारा युगांतर आश्रम था। ये क्वेश्चन एग्जीक्यूटिव ऑफिसर जो हमारा हुआ था, अधिशासी अधिकारी परीक्षा, उसमें पूछा जा चुका है। युगांतर आश्रम का मुख्यालय था सैन फ्रांसिस्को, सैन फ्रांसिस्को जो कि यूएसए में था, ठीक है, यूएसए। कभी कभी सैन फ्रांसिस्को ना देखे वो देश का नाम भी दे सकता है कि जो हमारा युगांतर आश्रम था कहाँ था, सिंगापुर में था, अमेरिका में था, ब्रिटेन में था, या एक चौथा ऑप्शन और डाल देगा उसमें जापान। तो आपको पता होना चाहिए यूएसए सैन फ्रांसिस्को में था ये। अगला देखिए, भारत में मानसून के विस्फोट के लिए निम्न में से किसे उत्तरदायी माना जाता है? तो देखिए जून के मिड में आ जाता है भारत में मानसून, है ना, जून के मध्य में आता है हमेशा भारत में मानसून। और सबसे पहले मानसून हमारा प्रवेश करता है किस राज्य में? केरल राज्य में। और केरल से लेकर उत्तर भारत तक अच्छी खासी बारिश होती है इसी मानसून की वजह से। और मानसून विस्फोट के लिए सबसे ज्यादा जो उत्तरदायी होता है वो होता है हमारा ईस्टर्न जेट प्रवाह, ठीक है। हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, पूर्वी जेट प्रवाह इसके लिए सबसे ज्यादा उत्तरदायी होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, फिर से आपके स्टेटमेंट दिए गए हैं और आपको गलत चुनना है, इनमें से कौन सा गलत होगा, ठीक है। थोड़ा इसको छोटा करता हूं तो अब देखिएगा। तो चार आपको स्टेटमेंट दी गई है, इनमें से आपने बताना है कि कौन सा गलत है। तो चलिए चेक करते हैं इसको। पहला है देखिए, 2023 में भारत ने 18वें जी ट्वेंटी सम्मेलन की अध्यक्षता की, बिल्कुल सही है। भारत में इस बार का 18वां जी ट्वेंटी सम्मेलन हुआ था भाई, बिल्कुल सही है इसका। जी ट्वेंटी सम्मेलन में भारत के जी ट्वेंटी शेरपा अमिताभ कांत थे, बिल्कुल सही है ये भी। बीसवें सदस्य के रूप में यूरोपियन संघ को शामिल किया गया, जो कि गलत है। इस सम्मेलन की थीम या विषय था वसुधैव कुटुंबकम, ये सही हो जाएगा, ठीक है। यानी कि तीसरा वाला जो है इसमें केवल तीन जो है गलत है। बीसवां सदस्य बनाया गया है जी ट्वेंटी का किसको? तो जी ट्वेंटी का ट्वेंटी मेंबर बनाया भाई हमारा अफ्रीकन यूनियन, ठीक है, यानी कि अफ्रीकी संघ, ना कि यूरोपियन यूनियन। यूरोपियन यूनियन पहले से ही है, इस बार इसको मैं जोड़ा गया है अफ्रीकी संघ को। अगला जो जी ट्वेंटी सम्मेलन होगा उन्नीसवां कहाँ पे होगा ये? तो उन्नीसवां जी ट्वेंटी होगा ब्राजील में, ठीक है। नोट करेंगे, आने वाले एग्जाम में बन सकता है क्वेश्चन। उन्नीसवां जी ट्वेंटी सम्मेलन कहाँ पे होगा? ब्राजील में होगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, हमारा इकोनॉमी का क्वेश्चन है, बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। निम्न में से फिर से गलत कथन आपने चुनना है, तो कौन सा गलत है बताइए। भारत में थोक मूल्य सूचकांक वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय जारी करता है। केंद्रीय वित्त आयोग का उल्लेख अनुच्छेद 280 में निहित है। रिजर्व बैंक द्वारा जारी सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड जारी किए जाते हैं। तो देखिए थोक मूल्य सूचकांक जिसके आधार पर महंगाई का पता चलता है, ये हमारा उद्योग और वाणिज्य मंत्रालय ही करता है, सही है। केंद्रीय वित्त आयोग जो है आर्टिकल 280 में है, बिल्कुल सही है, फाइनेंस कमीशन। रिजर्व बैंक हमारा सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड जारी करता है आरबीआई, ये भी सही है। तो यानी कि इसमें हमारा कोई भी गलत नहीं है, ऑप्शन डी हो जाएगा, इनमें से कोई भी असत्य नहीं है, तो इनमें से कोई नहीं, सभी सत्य हैं, तीनों के तीनों कथन जो है ये सत्य है, ठीक है, हंड्रेड परसेंट। अगला कंप्यूटर का क्वेश्चन है भाई, बताइए इनमें से किस लॉजिक गेट को यूनिवर्सल गेट भी कहा जाता है, ठीक है। तो कौन सा गेट होता है भाई जिसको यूनिवर्सल गेट भी कहते हैं, यूनिवर्सल गेट। तो यूनिवर्सल गेट देखिए सभी गेटों का एक पाथ होता है जिनमें यूनिवर्सल गेट इसलिए कहा जाता है, सार्वभौमिक भी कहा जाता है इसको, ठीक है, सार्वभौमिक अगर हिंदी में आएगा, ठीक है, एक परिपथ बना दिया जाता है ना, तो ये हमारा यूनिवर्सल गेट होता है। ये पहला तो हमारा देखिए हमारा जो होता है नैंड गेट होता है, ठीक है, नैंड, नैंड गेट जो होता है हमारा एक यूनिवर्सल गेट होता है। इसके साथ साथ हमारा नॉट और ओर गेट, तो नॉट और ओर गेट मिलके बनाते हैं नॉर गेट, यानी कि N O R nor gate, तो ये भी हमारा यूनिवर्सल हमारा गेट होता है, ठीक है, नैंड गेट और नॉर गेट, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा भाई एक भी होगा, एक नहीं होगा, माफ कीजिएगा, नैंड गेट दो में है, ये होगा, एंड नहीं होता, ये हमारा नहीं होता, और ये होता है, यानी कि दो और चार इसका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन बी। अगला देखिए, निम्न पंचायती राज से संबंधित समितियों को कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए। बताइए क्रोनोलॉजी बताइए हमारी पंचायती राज की इन समितियों की क्रोनोलॉजी क्या होगी सही में। तो देखिए सबसे पहले तो हमारी आती है बी एल बलवंत राय मेहता समिति, ठीक है, सबसे पहले तीन आ जाएगा। उसके बाद हमारा आता है भाई अशोक मेहता समिति बनाई गई थी 1977 में, यानी कि ये हो जाएगा एक। इसके बाद हमारी बनती है जी के वी राव समिति, यानी कि चार हो जाएगा। फिर बनती है हमारी एल एम सिंघवी समिति, दो हो जाएगा, यानी कि तीन एक चार दो इसका सही कोड है। तो तीन एक चार दो किसमें है? ऑप्शन सी में है। चलिए अगला क्वेश्चन है, देखिए निम्न में अठारह सौ तिरपन के चार्टर से संबंधित एक असत्य कथन कौन सा है? तो अठारह सौ तिरपन का जो चार्टर एक्ट आया था इंडिया में, उसमें एक दिए गए विकल्पों में कौन सा गलत है? तो पहली बार गवर्नर जनरल की परिषद के विधायी एवं प्रशासनिक कार्यों को अलग किया गया था, तो ये तो बिल्कुल सही है भाई, इसी के थ्रू किया गया था। इसके तहत एक नई केंद्रीय विधान परिषद का गठन हुआ था, ठीक है, ये तो सत्य कथन है भाई, ठीक है, ये गलत नहीं है इसमें। इसके बाद देखिए सिविल सेवकों के लिए खुली प्रतियोगिता का शुभारंभ इसी से हुआ था, बिल्कुल सही है, तो खुली प्रतियोगिता का शुभारंभ हो गया यहाँ से, ठीक है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम शुरू हो गए थे। बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल बनाया गया, ये बिल्कुल गलत है, ठीक है, ये गलत हो जाएगा, ठीक है, तो ऑप्शन डी इसमें असत्य है।
ठीक है, बंगाल का गवर्नर जनरल जो है भारत का गवर्नर जनरल बनता है आपका क्राउन एक्ट के तहत, जिसमें इसको फिर हमारा नाम भी चेंज कर देते हैं वाइस राय, ठीक है, वाइस राय। तो भारत का जो पहला वाइस राय था ये था कैनिंग, ठीक है, कैनिंग पहला वाइस राय होता है और क्राउन एक्ट आ जाता है फिर हमारा। तो जो गवर्नर जनरल होता है, बंगाल के पहले गवर्नर जनरल जो भारत गवर्नर, भारत का गवर्नर जनरल बनाया जाएगा, ये हमारा स्टेटमेंट पहले ही आ चुका था, ठीक है, अठारह सौ तिरपन से पहले तैंतीस में ही आ चुका था ना ये। बंगाल का गवर्नर जनरल जो था भारत का ही गवर्नर जनरल था, बट इस गवर्नर जनरल के पद को भी विलोपित किया गया और इसकी जगह वाइसराय को इंट्रोड्यूस किया जाता है 1857 के बाद जो हमारा रिवोल्ट होता है ना 58 में आता है क्राउन एक्ट, उसमें ऐसा किया जाता है, ठीक है। भारत में स्वपोषित विकास, सेल्फ डेवलपमेंट की संकल्पना सर्वप्रथम किस पंचवर्षीय योजना में अपनाई गई थी? तो सेल्फ डेवलपमेंट की जो हमारी संकल्पना थी, परिकल्पना थी, इसको डेवलप, इसको अडॉप्ट किया गया था हमारी फोर्थ पंच पंचवर्षीय योजना से, ठीक है। ठीक है, तो हमारा राइट आंसर जगह ऑप्शन डी, चौथी पंचवर्षीय योजना से। आगे बढ़ेंगे, नारी शक्ति वंदन अधिनियम के तहत अब लोकसभा में महिला सीटों की कुल संख्या कितनी होगी? तो देखिए हाल में ही भाई ये विधेयक आपका पूछा भी गया था किसी एग्जाम में, ये जो विधेयक था एक सौ अट्ठाईसवां विधेयक था नारी शक्ति वाला, जिसको नारी शक्ति वंदन अधिनियम बोला गया है, और इसमें ये प्रावधान किया गया कि लोकसभा में जो महिला सीटों की कुल संख्या होगी वो अब कितनी होगी, टोटल जितनी हमारी टोटल जो हमारी संख्या है लोकसभा में सीटों की उसका तैंतीस प्रतिशत, ठीक है, तैंतीस प्रतिशत क्या होगी, रिजर्व रहेगी फॉर वीमन। तो इसके हिसाब से जो महिला सीटों का कुल आंकड़ा है अब बयासी से बढ़कर वो हो जाएगा एक सौ इक्यासी, ठीक है, यानी कि अब एक सौ इक्यासी सीटों पर महिला सांसद आएंगी भाई इस अधिनियम के बाद। तो ये बहुत अच्छी बात है, इसी को बोलते हैं वीमन एम्पावरमेंट। देश की जो सरकार है, जो हमारे देश का लोकप्रिय सदन है, उसमें महिलाओं का आना बहुत आवश्यक है, अधिक से अधिक। निम्न में आर्थिक विकास का मुख्य संकेतक नहीं है, बताइए इनमें से कौन सा इकोनॉमिक डेवलपमेंट का एक इंडिकेटर नहीं है। तो इकोनॉमिक डेवलपमेंट में देखिए मानव पूंजी में वृद्धि, ये तो है भैया, आदमी की अगर पूंजी बढ़ेगी तो ये तो एक संकेतक है। पूंजीवाद का बढ़ता प्रभाव, कैपिटलिज्म का जो हमारा इफेक्ट है ये नहीं होगा इसमें, ठीक है, ये गलत है। असमानता में कमी, बिल्कुल असमानता में कमी होनी चाहिए। अर्थव्यवस्था में संरचनात्मक परिवर्तन भी होगा भाई, तो ऑप्शन बी जो है इसमें ये संकेतक नहीं है, ठीक है। पूंजीवाद का बढ़ता इफेक्ट, अगर पूंजीवाद बढ़ेगा भैया फिर समानता कैसे आएगी, असमानता में इसमें तो वृद्धि हो जाएगी, ठीक है, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। लास्ट क्वेश्चन है भाई, चंद्रयान तीन मिशन से एक असत्य कथन चुनिए। तो चंद्रयान तीन के संबंध में इनमें से कौन सा कथन असत्य है वो आपने बताना है। तो चंद्रयान तीन को 14 जुलाई 2023 को प्रक्षेपित किया गया था, सही है भाई। चंद्रयान तीन का लैंडर जहां पे उतरा उसे शिव शक्ति पॉइंट नाम दिया गया है, ये भी बिल्कुल सही है।
भारत चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सफल लैंडिंग करने वाला चौथा देश बना, ये गलत हो जाएगा। इसका बजट चंद्रयान मिशन टू से भी कम था, ठीक है, ये बिल्कुल सही है। चंद्रयान टू से कम था भैया इसका जो बजट था। चंद्रयान टू जो था लगभग आठ नौ सौ करोड़ गया था, ये छह सौ पंद्रह करोड़ में बनके तैयार हो गया था। इसका बजट छह सौ पंद्रह करोड़ था, यानी कि सेकंड वाले प्रोजेक्ट से भी कम का था ये, ठीक है। तो ये भी बिल्कुल सही है, ये भी सही है, ये भी सही है। भारत चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर लैंडिंग करने वाला चौथा नहीं बल्कि प्रथम देश बना, ठीक है। चंद्रमा पे सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला तो चौथा बना था, चंद्रमा पे सॉफ्ट लैंडिंग की भारत ने चौथा देश बना ये, ठीक है। बट चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर लैंडिंग करने वाला भारत पहला देश बना भाई, अभी तक कोई भी नहीं गया था साउथ पोल में। तो ये हमारा तीसरा वाला इसमें असत्य है, बाकी सभी सत्य है। चंद्रयान को थोड़ा देख के जाना भाई, एग्जाम से पहले थोड़ा चंद्रयान वाला जो मिशन था उसको देख के जाना। एशियन गेम्स जो हुए थे आप वो देख के जाना, एशियन में दोनों देखना आपने, पैरा एशियन और एशियन गेम, ठीक है, इनको देख लेना। इसके अलावा नेशनल फिल्म पुरस्कार, नोबल प्राइज, ठीक है, नोबल प्राइज, और उसके अलावा अन्य जो भी प्राइज दिए गए हैं वैश्विक स्तर के जो कि एग्जाम में बनते हैं। और थोड़ा हमारा जो हमारा सूचकांक होते हैं, भारत की क्या रैंक रही उसमें, जैसे कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स है, एच डी आई रैंक है, ठीक है, अन्य जो रैंकिंग है कुछ आप देख के जाइएगा। और उसके साथ साथ कुछ नई योजनाएं जो केंद्र सरकार ने जारी की हाल के कुछ महीनों में। बस इतना ही पढ़ना करंट अफेयर, क्योंकि यूके ट्रिपल एस सी का मैंने देखा भाई पैटर्न आज तक जितना भी अनुभव है मुझे चार पांच सालों का, करंट अफेयर्स के क्वेश्चन थोड़ा कम पूछता है, ठीक है, दो चार या इक्का दुक्का क्वेश्चन ही पूछता है करंट अफेयर जीएस के सेक्शन में, तो ज्यादा नहीं पूछता, तो ज्यादा पढ़ने का कोई फायदा है नहीं। आपने आर ओ आर ओ और ई ओ टी आई के लिए जो करंट अफेयर तैयार किए थे उनसे भी काफी हेल्प मिलेगी आपको इस एग्जाम में, ओके। तो ये था दोस्तों आज जीएस का टेस्ट एक सौ बयालीस। आशा करता हूँ आपने अच्छा स्कोर किया होगा। बाकी जाने से पहले हमेशा की तरह बोलूंगा यार, अपने जीवन में कम से कम एक पेड़ लगाएं और लोगों को भी इसके लिए अवेयर करें, ठीक है। और जहां भी आप घूमने जाते हैं उसके लिए वहां पे स्वच्छता का ध्यान रखना है और लोगों को भी स्वच्छता के लिए प्रेरित करें। बाकी जल्दी मुलाकात होगी दोस्तों, एक मोटिवेशन वीडियो आपको दे दूंगा मैं एग्जाम से पहले कि एग्जाम कैसे देना है, क्या करना है, कितना सेफ अटेम्प्ट रहेगा, कैसा रहेगा, तो उस वीडियो को आप जरूर वॉच कर लेना, ठीक है। तो यहीं पे मैं टेस्ट सीरीज को आज की विराम देता हूँ। जल्दी मुलाकात होगी, अपना ध्यान रखिएगा। और एग्जाम हॉल में देखिए, एग्जाम जहाँ भी सेंटर है आपका, आपने चेक कर लिया होगा, दूर एग्जाम सेंटर है तो एक दिन पहले ही पहुंच जाना, और जिसका नजदीक है तो वो बिल्कुल तसल्ली से जाना, लेकिन फिर भी लगभग जो टाइम आयोग ने बताया एडमिट कार्ड में उसी के तहत आप एग्जाम हॉल में पहुंच जाना, बिल्कुल बिल्कुल भी कोताही नहीं बरतनी आपने, ठीक है। बाकी आपके कोई भी डाउट क्वेरी या कोई भी सवाल होंगे कमेंट बॉक्स में छोड़ दीजिएगा, मैं आपको जल्दी ही रिप्लाई करूंगा। जल्दी मुलाकात होगी दोस्तों, अपना ध्यान रखिएगा, अच्छे से स्टडी करना। All the best for UKSSSC graduate level exam. जय हिंद, जय देवभूमि, शुभ रात्रि, गॉड ब्लेस you all.